Jodhaa Akbar, Panipat, Lord of the Rings, Gladiator, Braveheart, इन सारी मूवीज में आपने देखा होगा कि फौजी अक्सर अपनी बॉडी पे कुछ मेटल सा ना, रिंग रिंग सा, छोटा सा चेन सा पहनते थे। जब मैं छोटा होता था और ये पिक्चरें देखता था, तब मैं कभी समझा नहीं कि इसका पर्पस क्या है। उस समय मुझे लगता था कि शायद से ना ऐसा उन्हीं लोगों को पहनाते हैं जिनको आपको बहुत बहादुर, शूरवीर, महावीर, बैडएस दिखाना है, तो उनकी कॉस्ट्यूम का पार्ट होगा ताकि वो ना वो, वो हीरो बहुत अच्छा लगे। बट एक्चुअली ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो चीज वो पहनते थे बॉडी के ऊपर, इसका एक पर्टिकुलर नाम है और इसका एक स्पेसिफिक पर्पस होता था। इसको कहते थे chainmail. ये एक तरह का बॉडी आर्मर था। इसमें मेटल के छोटे छोटे रिंग्स होते थे जो पूरी बॉडी को कवर करते थे और इसके ऊपर जनरली एक प्लेट पहनते थे। तो अगर आप पुराने जमाने के एक वॉरियर हैं तो पहले आप chainmail पहनेंगे, उसके ऊपर आप पहनेंगे आगे और पीछे मेटल के प्लेट्स, और हाथ के पास, पैर के पास ये सारे प्लेट्स पहनते थे ताकि इन सब जगहों पे आप दुश्मन के वार से प्रोटेक्टेड रहें। चेन मेल्स लड़ाइयों में बहुत पहले से यूज किया जा रहा है। ऐसा कहा जाता है कि हजार साल से भी ज्यादा के समय तक जितनी भी लड़ाइयां पूरे वर्ल्ड में हुई हैं, उन सब लड़ाइयों में चेन मेल्स का इस्तेमाल किया गया। इंडिया में जब 1757 में द बैटल ऑफ प्लासी हुई, जिसमें एक तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, एक तरफ थे सिराजुद्दौला, इन दोनों की जो लड़ाई हुई, इस लड़ाई के बाद से chainmail का इस्तेमाल धीरे धीरे कम होने लगा। उसका मेन रीजन ये है कि इसके बाद इंडिया में जितनी भी लड़ाइयां हुई हैं, उन सब लड़ाइयों में गन पाउडर और गन्स का इस्तेमाल होता था। चेन मेल्स को बनाया गया था पुराने हथियारों के खिलाफ प्रोटेक्शन देने के लिए, यानी भाले, तलवार और जो पैने वेपन्स थे उनके खिलाफ प्रोटेक्शन देता था आपको chainmail, बट गन्स के खिलाफ chainmail उतना इफेक्टिव नहीं होता था, इसीलिए chainmail का इस्तेमाल धीरे धीरे बंद हो गया। और अब बात यह जाती है कि chainmail देखने से तो एक सिर्फ मेटल की जाली सी लगती है, तो ये किसी वॉरियर को प्रोटेक्शन कैसे देती है? chainmail के बहुत सारे फायदे हैं। जब लड़ाइयां शुरू हुई थी बहुत पुराने जमाने में, उस जमाने के जो हथियार थे वो बहुत पैने यानी बहुत शार्प नहीं होते थे। इस वजह से अगर आप लड़ाई में जा रहे हैं और आपने अगर chainmail पहना हुआ है, सामने वाले इंसान ने आपके ऊपर वार किया और उसका वेपन बहुत शार्प नहीं है, तो आपने chainmail पहना हुआ है तो उसका हथियार आपके chainmail पर टकराएगा और कुछ होगा ही नहीं, मतलब chainmail डैमेज होगा शायद, बट आपको कुछ नहीं होगा। इस वजह से पुराने जमाने में चेन मेल्स बहुत इफेक्टिव थे। दूसरा फायदा यह था चेन मेल्स का कि ये तलवारों के खिलाफ बहुत इफेक्टिव थे। देखिए, हर वेपन का कुछ ना कुछ एक पर्टिकुलर एक्शन होता है। जैसे एक भाला होता है, उसको आप नॉर्मली ऐसे घोंपने के लिए इस्तेमाल करते हो। वैसे जो तलवार होती है उसको आप स्लैशिंग के लिए इस्तेमाल करते हो, यानी कि ऐसा मारा किसी को या ऐसा मारा। अगर आप पुराने जमाने में इमेजिन करो कि बहुत सारे लोग लड़ाई कर रहे हैं, आपके आसपास सौ लोग हैं और सबसे लड़ाई कर रहे हो, तो आप सबको ऐसे ऐसे घोपोगे तो नहीं, आप नॉर्मली लड़ाई ही करोगे ना, तो किसी के अपने हाथ पे मार दिया, किसी को पेट पे मार दिया। देखिए, chainmail में बहुत सारे छोटे छोटे मेटल के रिंग होते हैं, तो अगर आपने तलवार से उस पर ऐसा मारा तो वो मेटल के जो रिंग्स होते हैं उस पर तलवार लगेगी और कुछ होगा नहीं। तो इसीलिए अगर आप रणभूमि में जा रहे हैं तो एक chainmail अगर आपने पहना हुआ है तो वो आपको तलवारों के खिलाफ बहुत ही अच्छी सुरक्षा देता है। मेरी नजर में चेन मेल्स का सबसे बड़ा फायदा यह था कि वो लड़ाई के दौरान आपको एक्स्ट्रा टाइम देते थे। देखिए, चाहे आपने दुनिया का सबसे अच्छा chainmail भी पहन लिया, फिर भी अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप जाएंगे बिल्कुल रणभूमि के बीच में खड़े हो जाएंगे और आप बोल रहे हैं कि हा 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 मैं सर्वशक्तिशाली हूं, मुझे कोई मार ही नहीं सकता क्योंकि मेरे पास सबसे अच्छा chainmail है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, पुराने जमाने की जो लड़ाइयां होती थी जिसमें आक्रमण ऐसा बोल के दो तरफ से आर्मी जाती थी और बीच में एकदम लड़ाई होती थी, इसमें लड़ाई अक्सर ग्रुप्स में होती थी। यानी एक इंसान किसी कभी यहां मार रहा है, कभी इसको मार रहा है, और हर इंसान का पर्पस ये होता था कि उसको अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। तो ऐसी सिचुएशन में जब आपके आसपास पूरी तरह कंफ्यूजन है और आप फॉर्मेशन में लड़ाई नहीं कर रहे हैं, यानी आपके साथ एकदम साथ में खड़े होकर लड़ाई नहीं कर रहे हैं, मिक्स होकर लड़ाई कर रहे हैं, तो ऐसे में बहुत ही इंपॉर्टेंट था कि आपकी बॉडी पे कुछ प्रोटेक्शन हो, क्योंकि कहीं से भी आपको तीर लग गया, किसी ने भाला मार दिया, तलवार लग गई आपको, तो ऐसे जो रैंडम आपको चोट लगती थी, इन सब चोटों से आपको chainmail प्रोटेक्ट करता था। और इसी वजह से चेन मेल्स का एक साइकोलॉजिकल एडवांटेज था, वो ये था कि अगर किसी वॉरियर ने chainmail बॉडी पे पहना हुआ है तो उनको पता था कि हाँ वो ज्यादा कॉन्फिडेंटली और ज्यादा एग्रेसिवली लड़ाई कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास बेसिक प्रोटेक्शन तो है। उनको नॉर्मल यहां वहां के हथियार से या किसी ने तलवार मार दिया, किसी ने तीर चला दिया, तो इतने आसानी से उनको मारा नहीं जा सकता। जब आप कार ड्राइव करते हैं तो आपको कहा जाता है कि सीट बेल्ट हमेशा पहनिए, क्योंकि अगर एक्सीडेंट होता है तो सीट बेल्ट आपको बहुत चोट से बचा लेते हैं। बट ऐसा नहीं है कि अगर आपने बहुत भयंकर एक्सीडेंट करवा दिया तो सीट बेल्ट आपको फिर भी बचा ही लेगा। वैसे ही जो आपका chainmail होता था वो आपको एक बहुत सिग्निफिकेंट प्रोटेक्शन देता था, बट ऐसा नहीं है कि अगर आपको कोई आपको ही मारने की कोशिश कर रहा है तो आपको आपका आर्मर बचा लेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं था। बट अगर सच में chainmail इतना इफेक्टिव था और इतनी प्रोटेक्शन देता था तो क्यों नहीं सारे फौजियों को chainmail दिया जाए? सिर्फ कुछ ही लोगों के पास chainmail क्यों नजर आता था? उसका रीजन ये है कि जिस भी चीज में बहुत फायदा होता है, प्रोटेक्शन होती है, उसमें अक्सर एक बहुत बड़ा कॉस्ट इन्वॉल्व होता है। chainmail किसी नॉर्मल इंसान के पास इसलिए होता नहीं था क्योंकि चेन मेल्स बहुत महंगे होते थे, इसीलिए चेन मेल्स सिर्फ कुछ ही लोगों के पास होते थे, जैसे आपका राजा, आपका सेनापति या इंपॉर्टेंट कमांडर्स या ओवरऑल आपकी आर्मी के जो बहुत इंपॉर्टेंट लोग हैं, उन्हीं के पास आपको chainmail नजर आएगा। अगर नॉर्मल लोगों को आप chainmail देने लग गए तो इसका मतलब आपके पास बहुत पैसा है, और कोई भी देश की आर्मी अपने नॉर्मल सिपाहियों को चेन मेल्स नहीं पहनाती थी। मैक्सिमम वो अपने सोल्जर्स को एक आर्मर प्लेट देते थे और एक शील्ड देते थे, बस। चेन मेल्स की इतनी वैल्यू थी कि अगर आपने किसी ऐसे इंसान को मार दिया लड़ाई के दौरान जिसने chainmail पहना हुआ है, तो अक्सर लड़ाई के बाद लोग उसका chainmail बॉडी से उतार लेते थे और फिर उसको या फिर खुद इस्तेमाल करते थे या फिर आगे बेच देते थे। तो ये तो सारी बात हो गई कि चेन मेल्स कितने इफेक्टिव होते हैं, कितनी प्रोटेक्शन देते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर किसी ने chainmail पहना हुआ है तो वैसे इंसान को मारा कैसे जाता था। सबसे पहला तरीका ये होता था कि ये देखा जाए कि जिसने वो chainmail पहना हुआ है उसकी बॉडी पे कौन कौन से पार्ट्स एक्सपोज्ड हैं, यानी कहां कहां पे प्रोटेक्शन नहीं है। तो नॉर्मली chainmails आपको आगे आर्म्स के ऊपर और बॉडी पे सामने प्रोटेक्शन देते थे, बट बहुत सारे chainmails में पीछे कोई प्रोटेक्शन नहीं होता था और पैर के पास तो कोई भी प्रोटेक्शन नहीं था। तो नॉर्मली ऐसे लोगों को मारने के लिए या पीछे से उनके ऊपर वार करते थे या फिर पैर के पास या किसी तरह से इस जगह पे वार करना है जो एक्सपोज्ड हो, ताकि एक बार उस इंसान अगर गिर जाए जमीन पे फिर उसको मारना आसान होता था। दूसरा तरीका था बहुत ही नुकीले वेपन्स यूज करना। अगर आपके पास कोई ऐसी तलवार या भाला या कोई तीर है जिसका जो आगे पॉइंट है वो बहुत नुकीला है, तो उससे भी आप थ्रस्ट करके ऐसे किसी इंसान को मार सकते हो जिसने chainmail पहना हो। इसीलिए पुराने जमाने की लड़ाइयों में आर्मीज में कुछ स्पेशल तीरंदाज होते थे जिनके पास कुछ खास तरह के तीर होते थे। ऐसे स्पेशल एरोस को उन्हीं वॉरियर्स के अगेंस्ट यूज किया जाता था जिन्होंने बहुत अच्छा chainmail पहना। तीसरा तरीका था ब्रूट फोर्स, यानी अगर आप किसी ऐसे सिपाही से लड़ रहे हैं जिसने बहुत अच्छा chainmail पहना है, उसकी पूरी बॉडी कवर्ड है और chainmail बहुत अच्छी क्वालिटी का है और आपके पास कोई नुकीला वेपन नहीं है, तो ऐसे में आप क्या करते थे, आप उसको ऐसे वेपन से मारते थे जिससे उसको बहुत चोट लगे। अगर आपने उसको किसी गधे से या किसी क्लब या किसी मेज से मारा तो उससे जो चोट लगेगी उस चोट से उसका chainmail उसको नहीं बचा सकता। एक बार आपने उस सिपाही को जमीन पे गिरा दिया, उसके बाद उस पे वार करना और उसको हराना बहुत ही आसान हो जाता था। अब आज के जमाने में तो इतने मॉडर्न वेपन्स आ गए हैं, सब गन्स इस्तेमाल करते हैं, तो ये सोच के लगता है कि chainmails का अब तो कोई यूज होता ही नहीं है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। chainmails आज भी यूज होते हैं, हालांकि वो लड़ाइयों में यूज नहीं होते, बट chainmails को अक्सर बुचर्स पहनते हैं, ऐसे लोग जिनको मीट काटना रहता है और बहुत सारे शार्प वेपन्स के साथ डील करना पड़ता है, तो जनरली अपने ग्लव्स के अंदर chainmail पहनते हैं ताकि जब वो शार्प वेपन से चीजों को काट रहे हो तो उनके हाथों को और उनकी बॉडी को प्रोटेक्शन मिले। कई बुचर्स तो फुल बॉडी chainmail भी पहनते हैं। इसके अलावा chainmails को पहनते हैं डाइवर्स, जो डीप सी डाइविंग करते हैं जहां पे बहुत मछलियां हैं, अपने आप को मछलियों के बाइट्स, स्पेशली शार्क बाइट से बचाने के लिए लोग chainmail पहनते हैं। तो आप सोच के देखिए कि chainmail कितनी कमाल की चीज है कि आपको एक शार्क की बाइट से भी आपका chainmail आपको बचा सकता है। तो ये तो सारी बात रही chainmails की, जिसको आपने बहुत सारी मूवीज में देखा होगा। बट आपने हिस्टोरिकल वॉर मूवीज में एक बात और देखी होगी कि बहुत ही थोड़े से, बहुत कम वॉरियर्स ऐसे होते थे जो फुल बॉडी आर्मर पहनते थे, यानी एड़ी से लेकर चोटी तक पूरी बॉडी कवर्ड है उनकी, पूरा मेटल आर्मर पहना हुआ है। तो ऐसे किसी वॉरियर को जिसने ऊपर से नीचे तक फुल बॉडी आर्मर पहना है और उसकी सिर्फ आंखें दिख रही है, इतना थोड़ी थोड़ी सी आंखें दिख रही है, छोटी सी, उसको आप कैसे हराएंगे? इससे रिलेटेड आपके मन में जो भी आइडियाज आते हैं मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। मैंने एक और वीडियो बनाया है जिसमें मैंने फौजियों की हेलमेट्स के बारे में बात की है कि हेलमेट के ऊपर आपने देखा होगा कि बहुत बार जाली सी लगी रहती है, वो नायलॉन की या कपड़े की जो जाली होती है उसका पर्पस क्या होता है। तो अगर आपको वीडियो देखना है तो उसका लिंक आपको यहाँ कॉर्नर पे मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब करना ना भूलें।